वेलकम अगें स्टुडेंट्स और इस वीडियो में हम डस्कस करेंगे वर्क्षीट 15 सब्जेक्ट साइंस पूर क्लास 9th and दस वर्क्षीट 2nd is schedule 4th, 7th, August, 2020. students, यह यह जुवर्क्षीट है, यह भी आपकी Chapter 3 पर्मानौ तथा अनू chapter से related है और इसमें हम पर्मानौ द्रव्यमान के बारे में पढ़ेंगे परमानू के बारे में आप पिछली वरक्षीट में पढ़ चुके हो कि परमानू क्या होते हैं परमानू बहुत ही छोटे छोटे कण होते हैं ठीक है और परमानू मिलकर अनू बनाते हैं अनु से फिर क्या बनते हैं? पदार्थ बनते हैं. ज्यान हम जानते हैं कि परमाणू इतने नन्य गण होते हैं तो क्या इनका अपना कोई द्रवयमान होता भी है या नहीं होता? ठीक है? अगर होता है तो हम उसे किस तरह व्यक्द करते हैं और लिखते हैं? तो इस worksheet में हम यही जानेंगे कि अगर कोई भी परमानु है, चाहिए वो carbon का परमानु है, nitrogen का है, oxygen का है, ठीक है, किसी भी पदार्थ का कोई भी परमानु है तो उसका क्या कोई दर्वयमान होगा? क्योंकि बच्चों हमें पता है कि कोई भी पदार्थ होता है तो उसका अपना एक द्रवेमान होता है और जो पदार्थ है वो किसे मिलके बना है वो अनूं और अनूं का अनूं किसे मिलके बने है वो पर्मानूं इसका मतलब यह हुआ कि अगर पदार्थ का द्रवेमान होता ह तो परमाणूं का भी कोई ना कोई द्रवेमान जरूर होना चाहिए, ठीके ना, तो यहाँ पर हम यही पढ़ेंगे कि फिर परमाणूं का द्रवेमान होगा, तो कैसे निकालेंगे, क्योंकि वो तो बहुत छोटा है, और लिखेंगे कैसे, ठीके, हाँ दीदी, वेज्ञानिक जॉन टाल्टर ने कहा था कि हर परमाणूं का अपना एक द्रवेमान होता है, उन्होंने निश्ची तनुपात के नियम अनुसार, निश्ची तनुपात का नियम आपको याद है, वाटर, ठीके ना, सो 1-8 का अनुपात जो है यहाँ पर हमारे पास हमें मिला था, कि पानी क जो परमाणू है वो 1-8 के अनुपात में होते हैं, तो निश्ची तनुपात के नियम अनुसार, परमाणू द्रवेमान की गणना भी की, परमाणू द्रवेमान को यू, यूनिफाइड परमाणू द्रवेमान इकाई में लिखा जाता है, ठीक है, एक यू, द्रवेमान कार कि जो भी परमानू द्रवयमान होगा, उसको हम कैसे लिखेंगे, उसको हम यू में लिखेंगे, ठीक है, यूनिफाइड, जैसे हम ग्राम, किलो ग्राम, लीटर, किलो मीटर, मीटर, इकाई लेते हैं, परमानू के द्रवयमान को मापने के लिए जो इकाई है, वो क्या है, किस से दिखाएंगे, हम U से दिखाएंगे अब हमें पता कैसे चलेगा कि U UX किसके बराबर होगा उसके लिए हमने कारबन को स्टेंडेड लिया है तो इसमें देखिंए एक यम द्रव्यमान द्रवेमान क्या होगा, कारबन परमानू तो हम यहाँ पर क्या लेते हैं, कौन सा समस्थानिक लेते हैं, हम यहाँ पर carbon 12 जो है वो लेते हैं, ठीक, अब 1u किसके बराबर होगा, 1u बराबर होगा, carbon का जो परमानू द्रव्यमान है, ठीक है, उसका एक बटे बार्मा भाग जो होगा, वो किसके बराबर होगा, वो 1u के बराबर होगा अब इसको हम कुछ इस तरह से समझेंगे कि देखे यदि हम एक तर्बूज को एक कार्बन का परमानू मान लें तो देखे ये हमारा तर्बूज क्या है कार्बन का परमानू है अब इसमें क्या होगा कि जो ये कार्बन का परमानू है ये कार्बन 12 है ठीक है इस इसको हमने 12 पीसिज में काट दिया, कितने में काटा इसको हमने, हमने इसके 12 पीस बनाई, अब यानि यह पूरा कारबन कितने के बराबर हुआ, एक तरह से हम यह कह सकते हैं, कि यह पूरा का पूरा कारबन जो है, यह है 12 U, हमने इसके 12 पीस कर लिये, तो एक पीस कितने के बर बराबर मानेगे इसका 1U के, जैसे इस तरह जो इसकी एक फांक है यहाँ पर, वो कितने के बराबर होगी, 1U के बराबर होगी, जैसे एक हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन जो है, एक यू हाइड्रोजन का परमानु द्रवयमान होता है, तो इसका मतलब है कि उसका जो द्रवय मान समझें, तो oxygen का कितना है? 16 U, 16 U का मतलब है, कि oxygen में ये जो तर्बूज की जो फाक है, ये 16 हैं, ठीक है? क्योंकि एक फाक किसके बराबर? एक U के बराबर हमने मान ली, और 16 U है, तो इसका मतलब oxygen में कितनी फाक लगेंगी? 16 फाक है, तर्बूज की, ठीक है? यानि 16 U हो गया, इसी तरह कोई भी अगर आप example लेते हो, nitrogen लो, nitrogen का कितना होता है? 14, इसका मतलब क्या है, कि ये किसके बराबर है? 14 जो तर्बूज की फाक है, उसके बराबर है, ठीक है? और हमने तर्बूज की फाक का स्टेंडर कहां से लिया? वो हमने लिया है, कारबन से, यानि कारबन का एक बटे 12 भाग किसके बराबर होगा? 1 U के बराबर है. दीदी आपने बताया था कि अधिकांश परमानू अधिक अभिक्रियाशील होने की वज़े से स्वतंतर रूप से अस्तित्व में नहीं रह पाते हैं. तो फिर परमानू किस तरह अस्तित्व में रहते हैं? बच्चों हमने ये भी पढ़ा था कि परमानू जो है बहुत अभिक्रियाशील होते हैं और अपना बाहरिक कक्ष पूरा करने के लिए वो जो है लगातार क्रिया करते रहते हैं. आप कोशिन यहीं राइज होता है कि फिर वो रह कैसे पाते हैं? उनका अस्तित्वे क्या है? सो ज्ञान परमानू आपस में अभिक्रिया कर क्या बनाते हैं? परमानू आपस में अभिक्रिया करके यानि इकठे होकर, पुन्जित का मतलब क्या होता है, इकठा होना, इकठे होकर क्या बनाते हैं, पदार्थ बनाते हैं, और जिसे हम देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, या छू सकते हैं, यानि ये जो परमानु हैं, ये आपस में मिलकर अनू बनाते हैं, और अनू पदार्थ बनाएंगे और हम पदार्थ को देख भी सकते हैं, मैसूस भी कर सकते हैं, और चुबी सकते हैं. ठीक है? अब देखिए परमानू जो है, वो किस प्रकार अस्तित्व में रहते हैं? अणू के रूप में रहते हैं, और आयन के रूप में भी रह सकते अगर हम अनू की बात करें तो ये क्या है तत्व के अनू ठीक है अब इसमें तत्व के अनू का क्या मतलब है यानि ऐसे अनू जिसमें एक ही प्रकार के जो परमानू रासायनिक अभीक्रिया कर क्या बनाते हैं तत्व के अनू बनाते हैं यानि जैसे ऑक्सीजन है इसमें जो वो केवल oxygen के ही होंगे, जिसके कार्ण oxygen का एक अनू बना, इसी तरह अगर हम यहाँ पर और example लें, तो देखिए oxygen के तीन परमानों मिलकर क्या बना रही है, ozone का एक अनू यहाँ पर बना रही है, hydrogen के दो परमानों आपस में मिलकर, hydrogen का एक अनू बना रही है, ठीक है, अब बात करें, योगीक के अनू, योगीक क्या होती है, योगीक यानी जिसमें तत्वों का एक निष्ची तनू पात होता है, जैसे hydrogen plus oxygen, यहाँ पर क्या बनता है, यहाँ पर बनेगा आपका water, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, water बनेगा, next आयन क्या होती है so आयन क्या है आवेशित कणो को हम आयन कहती है किसको कहेंगे आवेशित कणो को आवेश का मतलब क्या होता है आवेश का मतलब होता है कि उनके उपर कोई न कोई आवेश होता है चार्ज होता है ठीक है अब वो कितनी टप्रकार का हो सकता है वो धनावेश भी हो सकता है और वो रिनावेश भी हो सकता है अब धनावेश का मतलब क्या है धनावेश का मतलब है कि जब कोई परमानू अपने अंदर से इलेक्ट्रोन जो है वो छोड़ देता है जैसे सोडियम है सोडियम परमानू इस से Na प्लस बन जाएगा यानि इसके उपर धन आयन आ जाएगा इसी तरह रिन आयन का मतलब है कि जब इलेक्ट्रोन लिये जाते हैं जैसे क्लोरीन सो अपना बारी कक्ष पूरा करने के लिए क्लोरीन एक इलेक्ट्रोन लेगा और सोडियम इसको एक इलेक्ट्रोन देगा ज्यादा डिटेल हम और आगे पड़ेंगे तो यहाँ पर क्या होगा कि जो 7 है यह यहाँ पर लास्ट में 7 है तो 8 यह अपने पूरे कर न चाहेगा जिसके काड़े एक electron ये लेगा और यहां से क्या बनेगा यहां से बनेगा NaCl अब यहां पर Na के उपर आया धन आवेश और chlorine ने इलेक्ट्रोन लिये हैं तो जितने लिये हैं उतना ही क्या आएगा रन आवेश एक electron लिया है इसके लिए एक solution worksheet जो है तयार की गई है So students ये कुछ questions हैं जो हमारा अगर आपने worksheet को अच्छे से समझा है बच्चो तो आप easily इन questions को solve कर सकते हो So first question क्या है क्या सभी पदार्थों का परमानु द्रवयमान एक जैसा होता है 12 है nitrogen है तो 14 है oxygen है तो 16 है तो हर एक जो तत्व है हर एक जो पदार्थ है उसका परमानु द्रवयमान अलग अलग होता है हर एक परमानु का द्रव्यमान अलग होगा, तो जो उससे बने हुए जितने भी अनू है, पदार्थ है, उनका भी परमानु द्रव्यमान अलग-अलग हो जाएगा. Next, प्रश्ण दो क्या है? परमानु द्रव्यमान इकाई क्या है? उधारन सहीते लिखो. So, परमानु द्रव्यमान इकाई क्या होगी? कार्बन, कार्बन कौन सह लेंगे हम? मैंने आपको बताया समस्थानिक 12. कार्बन 12 के एक परमानु के किसी विशेस समस्थानिक के द्रव्यमान के एक बटे 12 भाग को हम क्या कहेंगे? परमानु द्रव्यमान मात्रक या इकाई कहत एक टुकड़ा एक U के बराबर, और एक U जो है वो क्या होगा, स्टेंडर होगा, आब अगर oxygen है तो वो जो है 16U है, ठीके, यानि 16U का मतलब क्या है, कि उसका एक U कारदन के एक बटे बार भी भाग के बराबर है, उधारन ऑक्सिजन सोले यू है तो सोले गुना एक बटे बारे भाग और किसका कारबन का बारे यू तो कितना आ जाएगा यहां से सोले यू जो है इसका परमानू दिर्वेमान आ जाता है परमानू किस प्रकार अस्तित्व में रहते हैं उधारन सहीते लिखे तो देखे बच्चों परमानू किस प्रकार अस्तित्व में रहेंगे परमानू जो है वो तात्वे योगिक और आयन के रूप में अस्तित्व में रहते हैं ठीक है हमने आपको बताया कि परमानू बहुत अभी क्रियाशील है, तो वो as it is, अस्तितों में नहीं रह सकता, केवल जो अक्रिय प्रमाणू है, अक्रिय गैसे जैसे नियोन होता है, आरगन है, जिनके बाहरी कक्ष पूरा होता है, आठ या दो जिनके अंदर भरे हुए होते हैं, वही जो है, अस्तितों में सोतंतर रूप उसे अस्तितों में रह पाते हैं, बाकी नहीं रह पाते, तो जिसे तत्व बनते हैं, तत्व का मतलब क्या है, जिसमें एक ही प्रकार के क्या होते है, परमाणू होते हैं, जैसे oxygen प्लस oxygen क्या बना, जो oxygen का एक अनू बना, ठीक है, इसी प्रकार योगिक, योगिक में क्या है आप ततों में और भी example ले सकते हो, hydrogen है, ozone, phosphorus, तो ये सभी परमानों, एक ही प्रकार के परमानों अनुमिल्क बनाते हैं, अगर हम बात करें योगिक की, तो देखें, carbon dioxide, ammonia और पानी इसका example होगा, iron की बात करें, तो देखें, sodium, जो है, chloride iron है, ठीक है, तो दोनों मिलके क्या बना लेते हैं, तो इस form में भी, ये जो है, अस्तित्व में रहते हैं, next, प्रश्न चार क्या है, आयनों पर किस प्रकार के आवेश होते हैं, उधारन सहीते, लिखो, तो देखो बच्चों, आयनों पर दो प्रकार के आवेश होते हैं, धन आवेश, धन आवेश का मतलब क्या है, electron का देना, sodium एक electron देगा, तो इसके उपर एक plus आ गया तो ये क्या होगा, धन आवेश दूसरा है, रिन आवेश मतलब electron का लेना for example, chloride iron इसमें electron लिया है तो इसके उपर एक minus का आवेश आ जाएगा तो ये थी complete 4 questions आपके worksheet में जो पूछे गए थे so I hope आपको जो worksheet clear है, और वीडियो कैसी लगी, ये comment करके जुरूर बताईए और अगर कई problem है, तो बच्चों आप comment करके पूछ सकते हो ठीक है, और चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लें और bell icon भी प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की notification आपको मिलती रहे, so thanks for watching student